अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं जाज़िब, आप देख रहे हैं Tech Video Reviews। आज जिस चीज़ के हम रिव्यू करेंगे वो है Samsung Galaxy S22 Ultra और Samsung Galaxy Note 22 Ultra। हम इन दोनों मोबाइल्स को आपस में कंपेयर करेंगे और चेक करेंगे कि सैमसंग ने इन दोनों के अंदर क्या डिफरेंस रखा है और आखिर में देखेंगे कि इन दोनों की प्राइस रेंज क्या है। तो चलें अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलें जी स्टार्ट करते हैं इनकी बिल्ड क्वालिटी से। तकरीबन देखा जाए तो दोनों के अंदर ही सेम बिल्ड क्वालिटी इन्होंने रखी है। अगर S22 Ultra के अंदर देखा जाए तो एंड्रॉयड 11 ऑपरेटिंग सिस्टम रखा है और सेम ऑपरेटिंग सिस्टम इन्होंने Note 22 Ultra के अंदर रखा है। डायमेंशंस भी आप देख सकते हैं कि दोनों की ही तकरीबन सेम डायमेंशंस है, कुछ पॉइंट्स का मामूली सा फ़र्क है बस दोनों के अंदर। यूआई ऑप्शंस तकरीबन दोनों का सेम है, 3.5, 3.5 और इसी तरह दोनों के अंदर dual SIM, dual stand by के ऑप्शंस मौजूद हैं। बिल्ड क्वालिटी के अंदर दोनों को ही तकरीबन हम 10 नंबर्स देंगे। इसी तरह अगर इनकी फ्रीक्वेंसी की बात करें हम तो दोनों के अंदर तकरीबन सेम ऑप्शंस मौजूद हैं। अगर इनकी दोनों की फ्रीक्वेंसी की बात करें तो तकरीबन आप देख सकते हैं कि फ्रीक्वेंसी के सेम ही ऑप्शन इन्होंने रखे हैं। 2G, 3G, 4G, 5G दोनों के अंदर अवेलेबल हैं ऑप्शंस ये। S22 Ultra के अंदर भी और Note 22 Ultra के अंदर भी, दोनों के अंदर सेम फ्रीक्वेंसी ऑप्शंस मौजूद हैं। फ्रीक्वेंसी के हिसाब से भी हम दोनों को तकरीबन 10 10 नंबर्स ही देंगे। अगर इन दोनों के प्रोसेसर्स की बात करी जाए तो तकरीबन प्रोसेसर्स का प्रोसेसर का ऑप्शन भी तकरीबन दोनों के अंदर ही सेम है, कुछ मामूली सा बस इन्होंने फ़र्क यहाँ पे करा है। सीपीयू दोनों के अंदर आप देख सकते हैं 2.9 गीगाहर्ट्ज़ का लगा हुआ है। चिपसेट ज़ियोन का लगा हुआ है, जबकि थोड़ा सा मामूली सा यहाँ पे इन्होंने फ़र्क दिया है। ज़ियोन इक्कीस सौ जो है वो S22 Ultra के अंदर लगा हुआ है और Note 22 Ultra के अंदर इन्होंने ज़ियोन 2300 लगाया है, जबकि जीपीयू दोनों के अंदर सेम है। बूट ऑप्शन जो है वो फास्ट बूट ऑप्शन है दोनों के अंदर। तो प्रोसेसर में अगर इसको हम नंबर्स देंगे तो इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं करा इन्होंने, जबकि थोड़ा और ज़्यादा प्रोसेसर इसके अंदर ये लगा सकते थे। तो प्रोसेसर्स के अंदर हम दोनों को फाइव फाइव नंबर देंगे। चलें जी, अगर बात करें इन दोनों के डिस्प्ले की तो डिस्प्ले भी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि तकरीबन तकरीबन सेम ही डिस्प्ले इन्होंने यहाँ पर दोनों का दिया है। दोनों के अंदर जो टेक्नोलॉजी है वो डायनेमिक एमोलेड टेक्नोलॉजी इन्होंने रखी है। स्क्रीन साइज़ की अगर बात करी जाए तो दोनों का ही स्क्रीन साइज़ तकरीबन 6.8 6.8 इंचेस है। रेजोल्यूशन भी तकरीबन दोनों की सेम है। और प्रोटेक्शन की अगर बात करी जाए तो Corning Gorilla Glass दोनों के अंदर मौजूद है। तो यहाँ पे भी सैमसंग थोड़ा डिफरेंस दोनों के अंदर कर सकता था या इनको और ज़्यादा एक्सटेंड कर सकता था अपने ऑप्शंस को, आ, मगर इन्होंने नहीं करा यहाँ पर। तो चलें इनको अगर डिस्प्ले के हिसाब से हम यहाँ पे नंबर्स दें तो टेन टेन नंबर्स दोनों को हम देंगे यहाँ पे डिस्प्ले के हिसाब से। अगर मेमोरी की इनकी बात करें तो आप देख सकते हैं कि दोनों की तकरीबन सेम ही मेमोरी है, दो सौ छप्पन जी बी और बारह जी बी के साथ अवेलेबल हैं ये, और इसके अलावा पाँच सौ बारह जी बी और सोलह जी बी के साथ भी अवेलेबल हैं ये। तो यहाँ पे मेमोरी में भी कोई ज़्यादा डिफरेंस इन्होंने जो है नहीं दिया है। तो मेमोरी के हिसाब से भी तकरीबन हम इनको दोनों को पाँच पाँच नंबर यहाँ पे देंगे। चलें जी, सबसे इम्पोर्टेंट ऑप्शन कैमरा। अगर कैमरा यहाँ पर हम दोनों का देखें तो कोई इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, मगर यह है कि अच्छे कैमरा लगाए इन्होंने। मेन कैमरा अगर हम दोनों का देखें तो 108 मेगापिक्सल का कैमरा दोनों के अंदर इन्होंने लगाया है, और फ्रंट कैमरा अगर हम देखें तो S twenty twenty two ultra के अंदर 40 मेगापिक्सल कैमरा है और note twenty twenty two ultra के अंदर 32 मेगापिक्सल कैमरा इन्होंने दिया है। तो चलें, अच्छे जिन्होंने कैमरे की रेजोल्यूशन यहाँ पे बढ़ा दी है, थोड़े अच्छे ऑप्शंस दे दिए हैं यहाँ पे कैमरे के। तो कैमरे के हिसाब से अगर इनको हम यहाँ पे ऑप्शंस देंगे तो S twenty twenty two ultra को हम समझ लें कि पंद्रह नंबर दे देते हैं यहाँ पर, और note twenty twenty two ultra को हम दस नंबर देंगे यहाँ पे। चलें जी, अगर बात करें इनकी कनेक्टिविटी की तो कनेक्टिविटी के अंदर भी आप देख सकते हैं सेम ऑप्शंस हैं मगर अच्छे ऑप्शंस हैं। जो वाईफाई इन्होंने रखा है वो eight zero two point eleven रखा है, लेटेस्ट मॉडल है वाईफाई का। ब्लूटूथ की अगर बात करें तो दोनों के अंदर आप देख सकते हैं कि सेम 5.2 वर्जन की ब्लूटूथ लगी हुई है, दोनों के अंदर जीपीएस मौजूद है। यूएसबी ऑप्शंस की अगर बात करी जाए तो 3.2 टाइप सी 3.2 दोनों के अंदर मौजूद है, एनएफसी मौजूद है दोनों के अंदर, और data GPRS 3G 4G 5G मौजूद है। तो अगर कनेक्टिविटी के हिसाब से इनको नंबर हम देंगे तो 2020 नंबर दोनों को देंगे। अगर एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करी जाए दोनों की तो तकरीबन दोनों के अंदर सेम एक्स्ट्रा फीचर्स हैं। ड्यूल एलईडी फ्लैश लाइट और ऑटो एचडीआर ऑप्शंस दोनों के अंदर मौजूद है। तो एक्स्ट्रा फीचर्स में दोनों को ही हम तकरीबन पाँच पाँच नंबर देंगे। अगर बैटरी कैपेसिटी की बात करी जाए दोनों की तो S twenty twenty two ultra के अंदर भी इन्होंने five thousand M H battery रखी है और note twenty twenty two ultra के अंदर भी इन्होंने five thousand M H battery रखी है। तो बैटरी के हिसाब से जितनी इन दोनों मोबाइल की कॉस्ट होने वाली है मार्केट में, उस हिसाब से इनको बैटरी कम से कम सिक्स थाउजेंड तो रखनी चाहिए थी यहाँ पर, मगर चलें फाइव थाउजेंड इन्होंने रख दी है, वो भी काफ़ी बड़ी बात है। तो बैटरी कैपेसिटी के हिसाब से भी इनको हम नंबर अगर देंगे तो फाइव फाइव नंबर ही देंगे, क्योंकि जैसे इन्होंने इस इन जो प्राइजेस के मार्केट में आने वाले हैं उस हिसाब से बैटरी रखनी चाहिए थी, वैसी इन्होंने नहीं रखी है। चलें जी, सबसे आखिर में अगर इनके प्राइस की बात करें हम तो S twenty twenty two ultra जो कि अब तक मालूमात मिली है, ये तकरीबन बारह सौ डॉलर का रिलीज़ होगा मार्केट के अंदर, और note twenty twenty two ultra बारह सौ पचास डॉलर का मार्केट में रिलीज़ होगा। ये फिक्स प्राइस नहीं है इनकी, इसमें थोड़ा उन्नीस बीस ऊंच नीच हो सकती है, मगर हमारी जो इन्फॉर्मेशन है उसके हिसाब से तकरीबन बारह सौ और बारह सौ पचास के दरमियान ही इनकी दोनों की जो प्राइस है वो बारह सौ और बारह सौ पचास डॉलर के दरमियान ही रिलीज़ होंगे दोनों। चलें फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। शुक्रिया।